Hey guys, welcome to PM Paathshaala. Guys आज हम GC Leong का चैप्टर सिक्स करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि आइस एज कब से स्टार्ट हुई और ग्लेशियर्स कैसे क्रिएट होते हैं या Glaciation की वजह से landforms कैसे क्रिएट होते हैं। देखो, कल हमने रिवाइज़ किया था कि विंड से आ, कैसे कैसे तैयार होता है, मूविंग रिवर से कैसे कैसे तैयार होता है, मूविंग वाटर से कैसे कैसे landforms तैयार होते हैं। तो जो भी लोग चैनल पे नए हैं, do like, share and subscribe to PM Paathshaala. बिल्कुल फ्रेश कंटेंट, बिल्कुल इम्पॉर्टेंट जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से है, बिल्कुल चैनल वही टारगेट करके आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में दे रहा है। तो promote us as well as motivate us by your good comments as well as whatever you feel for the channel. If you need any, want to give any suggestion, you can give to us. और तो गाइज हम सीधा चलते हैं अपने चैप्टर की तरफ ही। कुछ बीच बीच में मैं क्वेश्चंस भी पूछूंगी, you guys need to answer it, ठीक है। देखो, सबसे पहले ना हम ना पढ़ते हैं आइस एज के बारे में और टाइप ऑफ आइस मासेस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। देखो, इसमें हम क्या करते हैं, हम देखते हैं कि ना ड्यूरिंग दी प्लेस्टोसीन पीरियड, अब आपको पता होना चाहिए कि प्लेस्टोसीन पीरियड कब से आया, क्योंकि अगर ये नहीं पता होगा तो फिर आप पता कैसे लगा पाओगे, है ना। तो प्लेस्टोसीन पीरियड को ना हम आइस एज भी कहते हैं, जियोलॉजिकल पीरियड है और तीस हज़ार साल पहले का ये पीरियड माना जाता है। आप कह सकते हो like two point five eight million to eleven thousand seven hundred years ago का कुछ पीरियड, इस तरह का जो पीरियड था ना। यहाँ पर ना आपको एक्चुअली प्लेस्टोसीन पीरियड का अगर हम बात देखें तो यहाँ पर आपको ना रीसेंट एपिसोड देखने को मिलेंगे। किस तरह के रीसेंट एपिसोड्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि ग्लोबल कूलिंग शुरू हो गई है, बहुत ठंडक हो रही है ग्लोबली, ठीक है। ग्लोबल कूलिंग नज़र आएगी और कॉन्टिनेंटल आइस शीट नज़र आएंगी और देखा जाएगा कि लेक्स, वाटरफॉल्स सब चीज़ें ना कुछ कुछ कर्व हो रही हैं, वैलीज बन रही हैं। तो बहुत ना ड्रामेटिक आप कह लो क्लाइमेट का चेंज हो रहा था प्लेस्टोसीन पीरियड में। देखा जा रहा था कि ठंडा है, कोल्ड है, प्लस ड्राई सीजन क्रिएट हो रहे हैं पेलोसीन पीरियड में, ठीक है, ड्राई कंडीशंस हो रही हैं। तो ये ये ध्यान रखना, इस फेज़ में ये भी आया था। और क्योंकि ना पेलोसीन में ना ये भी देखा गया था जो होमोसेपियंस से स्पीशी जो थी वो एक्सपेंशन हो रही है ह्यूमन बींग्स की भी, और इसी टाइम में बहुत बड़े बड़े मैमल्स, बहुत बड़े बड़े बर्ड्स, ये सब भी इस पीरियड में देखने को मिले हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट पीरियड है, तो हम डिस्कस करते हैं इसके बारे में। You can note down these point whatever I have told you to read it. चलो अब हम देखते हैं इसके बाद हमारा सीधा सा हमारे बात आती है।
हमारे टॉपिक पे। देखो क्या होता है कि ना माना जाता है कि जब तीस हज़ार पहले ये सब कुछ शुरू हुआ, कॉन्टिनेंटल जो आइस शीट थी वो कवर करी हुई थी, पूरा टेम्परेट जो लैटिट्यूड था आप समझ लो पूरा वो ना आइस से बंधा हुआ था। तो ऐसा माना जाता है कि 12 मिलियन स्क्वायर माइल से भी ज़्यादा नदर्न हेमिस्फेयर जो था वो, मतलब आप समझ लो half of North America, Europe, Greenland सारा का सारा ना इसमें बर्फ़ से जमा हुआ था, बहुत आइस था। फिर उसके बाद यहाँ ना जो क्लाइमेट है, वार्मर क्लाइमेट है, उसके बाद क्या हो रहा है, इसकी वजह से आइस शीट टू रिट्रीट। तो दो मेजर आइस कैप्स यहाँ पर अभी भी देखो हमें दिखते हैं, जो है ग्रीनलैंड एंड और है अंटार्कटिका। फिर उसके बाद देखा गया कि सात लाख बीस हज़ार स्क्वायर माइल्स में पूरा का पूरा जो एरिया है वो पूरा बंधा हुआ है आइस से, ठीक है। अब क्या हो रहा है, देखो देखो धीरे धीरे ना चीज़ें बदल रही हैं, क्योंकि मैंने कहा ना एक पीरियड है जिसमें कि बहुत सारा एवोल्यूशन, बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं। तो from the central dome of ice caps of ice creep जो थी ना, जितनी भी डायरेक्शंस में थी, वहाँ से ना ग्लेशियर्स बनने शुरू हो गए। मतलब जो बड़े बड़े पीक्स, बहुत ही लॉफ्टेड माउंटेन्स के बहुत बड़े बड़े जो प्रोजेक्ट थे, वहाँ पर कुछ कुछ ननाटेक्स आ रहे हैं, मतलब आइस शीट बेसिकली सी तक पहुँच रही हैं। बहुत बड़े बड़े पोलर वाटर्स और ना आइस शेल्फ जो है वो फ्लोट कर रही हैं रिवर वाटर्स में, सी में बेसिकली। फिर ये करते करते क्या हुआ कि व्हेन जब ये ना, जब जितनी भी आइस शेल्स होती हैं ना, ये क्लिफ पे जाके रुक जाती हैं, ठीक है। अब जब क्लिफ पे जाके टर्मिनेट हो गई तो फिर ये ना धीरे धीरे ब्रेक डाउन होंगी और कन्वर्ट करके बना लेंगी ice bergs. तो अफ्लोट ice bergs बेसिकली एक टेबुलर और एक इरेगुलर शेप है and only one ninth of the mass is visible, ऐसा ऐसा देखने को मिलता है। अच्छा, ये डिमिनिश हो गई साइज़ में when approaching warmer water, eventually melt होगा, रॉक डेब्रिस उसका टूटेगा। तो माना जाता है कि ग्रीनलैंड अंटार्कटिका के अलावा Glaciation जो है ना वो ज़्यादातर आपको वर्ल्ड में बहुत देखने को मिलने लगा। और याद रखना Glaciation जो होता है वो स्नो लाइन के ऊपर होता है। तो मतलब आप समझ रहे हो Glaciation का मतलब क्या हुआ, मतलब देखा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा धीरे धीरे अब एक ऐसा फेज़ आ रहा है जहाँ पर इंटरवल टाइम है, देखो आइस एज का टाइम है जहाँ टेम्परेचर बहुत ठंडा हो रहा है, ग्लेशियर बहुत ज़्यादा एडवांस होते जा रहे हैं, समझ रहे हो। यानी कि आप समझो Glaciation का मतलब सीधा सीधा मूवमेंट ऑफ आइस देखने को मिल रही है इस फेज में। Glaciation का मतलब क्या लिखोगे, मूवमेंट ऑफ आइस, किस पे, अर्थ के सरफेस पर, उसकी वजह से नए नए ग्राउंड माउंटेन रेंजेस तैयार हो रही हैं। तो बहुत, अब Glaciation का देखो प्रोसेस क्या होता है, ये टेरेन को पूरा ऑल्टर कर देते हैं, ठीक है, उसको Glaciation कहते हैं। तो Glaciation में इतना बड़ा इंपॉर्टेंट काम हो रहा है कि देखो आइस मूव कर रही है इधर से उधर, बात समझ रहे हो। फिर ये कह रहे हैं कि जब ये सारी चीज़ें होने लग गई ना, तो एक समय ऐसा आया कि आपको देखने को मिलेगा Glaciation के साथ साथ ही कि यहाँ पर ना बहुत सारे आपके बनने शुरू हो गए। जैसे आपको स्नो लाइन तो देख मैंने बताया ही। फिर यहाँ पर एक कह रहा है जैसे माउंट किलिमंजारो है, वहाँ पे परमानेंट स्नो फील्ड सस्टेन होने लग गई है ना, बहुत ज़्यादा हैवी विंटर स्नोफॉल होता था और इनइफेक्टिव समर मेल्टिंग, इवेपोरेशन थोड़ा थोड़ा इनइफेक्टिव होने लग गया। स्लोप जेंटल जहाँ होती थी, जहाँ डायरेक्ट सनलाइट पड़ रही थी, स्ट्रॉन्ग विंड्स होती थी, उसकी वजह से भी जो स्नो है वो रैपिड तरीके से बहुत तेज़ी से एक्यूमुलेट होकर गिरने लग गई। तो ऐसा ना बहुत ज़्यादा होने लग गया। ऐसे ऐसे कई ना सरफेस था अर्थ का जहाँ पर जो स्नो है वो ड्यूरिंग द डे भी मेल्ट हो जाती थी, फिर नाइट फॉल में फिर जाके फिर वापस से वो फ्रोज़न हो जाती थी, रीफ्रोज़न हो जाती थी। तो जब ये प्रोसेस क्या हुआ, क्या ना जो ये ना दिन में स्नो का मेल्ट होना और वापस से उसका रीफ्रोज हो जाना रात को, ये प्रोसेस जब रिपीट होता चला गया, होता चला गया, होता चला गया, तो क्या हुआ, हार्ड और एक ग्रैनुलर सब्सटेंस तैयार होने लगा। तो उसको फ्रेंच में निव कहते हैं, नीव, निव बोलते हैं, ठीक है, निव, और इसको फोन जर्मन में बोलते हैं। ऐसा ऐसा तैयार होने लगा। फिर क्या ना ग्रेविटेशनल फोर्स भी होता है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से क्या हुआ, धीरे धीरे ग्लेशियर्स तैयार होने लग गए। फ्लो, क्योंकि beginning of the flow of the glacier, river of the ice इसको बोलते हैं, टंग शेप्ड, कुछ ऐसे ऐसे डाउन हिल्स पे कुछ कुछ चीज़ें क्रिएट होने लगे। फिर क्या ना देखो ग्लेशियर लिक्विड तो होता नहीं है, लेकिन अंडर कॉन्टिन्यूअल प्रेशर जो आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, उसकी वजह से जो मूवमेंट होने लग गई वो बहुत ज़्यादा मिडल में और बहुत चीज़ें आपकी साइड और बॉटम में बहुत सारे ऑब्स्ट्रक्शन पैदा करने लग गई थी। तो डिफरेंट देखो ग्लेशियल जो रेट है ना, मूवमेंट बता रहा है बेसिकली, डिफरेंट रेट है ये ग्लेशियल मूवमेंट के। ग्लेशियर कैसे फास्ट मूव करते हैं सेंटर में देन द साइड्स. फास्ट में देखो याद रखना, सेंटर में सबसे ज़्यादा ग्लेशियर बहुत तेज़ी से मूव करता है, साइड्स में इतना तेज़ी से मूव नहीं कर पाता। फिर क्या होने लगा, फ्रिक्शन वगैरह होने लगा वैली फ्लोर्स में। तो देखने को मिलता है अल्टीमेटली कि eventually curved shape down the valley एक ग्लेशियर जो है वो बहुत तेज़ी से फास्ट फास्ट भागने लग गए। कह रहा है एल्प्स में ना एवरेज रेट ऑफ फ्लो जो था is about three feet a day, Greenland में इससे ज़्यादा फिर फिफ्टी फीट से भी ज़्यादा होने लगा। तो कह रहा है यहाँ पर जो एल्प्स ग्लेशियर है बर्नीज ऑपलैंड में, स्विट्जरलैंड में है, वो टेन माइल्स लॉन्ग है। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर होने लग गई। कह रहा है देखो जो फुट ऑफ माउंटेन रेंजेस है यहाँ पे कई सारे सेवरल ग्लेशियर्स भी एक्सटेंसिव आइस मास में कन्वर्ज होने लग गए, जिसको हम पिडमंट ग्लेशियर कहते हैं। अब बेस्ट जो नॉन पिडमंट ग्लेशियर है वो क्या है, मालास्पिना ग्लेशियर अलास्का का, ठीक है। अब देखो धीरे धीरे क्योंकि हमें समझ में आने लगा कि वर्ल्ड लेवल पर आइस की क्योंकि मूवमेंट हो रही है, तो आइस जगह जगह पे एक एक जगह पे इरोजन भी करेगी, डिपोजिशन भी करेगी। तो इरोजन और डिस्पोजिशन होने डिपोजिशन होने की वजह से आपको धरती पर अर्थ के सरफेस पे ग्लेशियर्स की वजह से landform दिखने शुरू हो जाएंगे।
Glaciation जैसे जैसे राइज होने लगा इरोजनल फीचर्स की वजह से high give rise to erosional factors in highland. Highland का मतलब होता है माउंटेन्स। डिपोजिशनल फीचर्स आपको लो लैंड अर्थ के सरफेस पे दिखने लग गए। अब ये एक साथ नहीं हुए ग्लेशियर्स, क्योंकि बहुत कंबाइंड रोल करता है, तो ट्रांसपोर्टेशन डिपोजिशन जब होने लगा तो फिर धीरे धीरे होने लग गई चीज़ें। क्या ना, जब ना ग्लेशियर वैली के साथ टकराता था, इरोड होने लगा प्लकिंग और अब्रेशन की वजह से। देखो प्लकिंग की ये ना तरीका होता है ग्लेशियर्स को इरोड करने का, there are two ways, plucking and abrasion. Plucking से क्या हो रहा है, ग्लेशियर पहले फ्रीज होता है, फ्रीज होने के बाद उसके जॉइंट्स हैं जो बेड हैंड लाइक रॉक्स के अंदर थोड़ा जम जाता है पूरा बर्फ़, फिर धीरे धीरे इंडिविजुअल जो ब्लॉक उसका है वो धीरे धीरे ड्रॉग होगा, ट्रैक होता चला जाएगा, तो उसको हम प्लकिंग कहते हैं। ठीक है, दोनों बातों का ध्यान रखना कि प्लकिंग क्या होता है, जहाँ पर आप ग्लेशियर जो है आपका वो अल्टीमेटली वो क्या कर रहा है, वो फ्रीज हो रहा है, जॉइंट्स को, अंडरलाइंग रॉक्स को बेसिकली वहाँ पे जाके पूरी तरह से फ्रीज कर दे रहा है। यानी कि जब ग्लेशियर में ice caps basically surrounding rocks के अंदर से स्क्रैप होने लग जाए, मतलब आप समझो, अ, समझो जैसे कि ना ये रॉक है, मान लो ये रॉक है, अब यहाँ पर ना कुछ जम जाए, लाइक यहाँ पर बेसिकली मान लो बर्फ़ जम जाती है इस वाले पूरे एरिया में। अब इस पूरे एरिया में बर्फ़ जम जम के क्या करेगी, इस रॉक को इरोड करेगी बेसिकली। ठीक है, तो इससे क्या होगा, देखो ग्लेशियर मूव जब भी करता है किसी भी लैंडस्केप से, पानी मेल्ट होगा बिलो द ग्लेशियर सब जाएगा, तो यहाँ से ही शुरू हो जाता है। तो प्लकिंग की वजह से वेदरिंग शुरू हो जाती है, जॉइंट ब्लॉक्स बेसिकली यहाँ पे क्रिएट होना शुरू हो जाते हैं। तो ये आपका तरीका होता है। जैसे मान लो कोई भी बहुत बड़ी सी ऐसी सी रॉक है मान लो, ठीक है, ऐसी सी कुछ रॉक है और अल्टीमेटली रॉक क्या कर रही है, यहाँ से जाके पूरे रॉक से ये पूरा अल्टीमेटली ये पूरा जो आपका पार्ट है ये ग्लेशियल आइस बन जाता है बेसिकली, है ना। तो इस, इस तरह से शुरू होने लग गया मामला पूरा का पूरा कि भाई, अ, इस तरह से प्लकिंग शुरू हुई। अब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है इसी के अंदर हमारा कि अब्रेशन क्या होता है। देखो अब्रेशन में ना मामला थोड़ा सा अलग होता है। अब्रेशन में मामला ये हो जाता है कि अब्रेशन में ग्लेशियर स्क्रैच करेगा, स्क्रैप करेगा, पॉलिशेस करेगा वैली फ्लोर को। डेब्रिस फ्रोजन की वजह से वो ये सारी चीज़ें शुरू कर देता है। अब ये क्या करेगा अल्टीमेटली, ये अल्टीमेटली आपके ग्लेशियर्स को मूव कराएगा, स्टोन विद इन इट्स स्क्रैच। तो यहाँ पर जो पीबल्स हैं या दूसरे कुछ सेडिमेंट ग्राइंड है, सो यानी गाइस हमारे साथ क्या हो रहा है, अब्रेशन एक तरह का एक ऐसा इरोजन है जहाँ पर ना पीबल्स जो होते हैं, कंकड़ पत्थर या सेडिमेंट जो होते हैं, वो सॉलिड सरफेस के अगेंस्ट क्या करते हैं, धीरे धीरे रॉक्स के अंदर जाके इसको डिन्यूड करने की कोशिश करते हैं। यानी कि सपोज करो आप, दिस इज़ द रॉक, पूरा ऐसा रॉक है मान लो, ये पूरी रॉक है, ठीक है। अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर अब ग्लेशियर्स भी बेसिकली हैं, अब क्या हो रहा है, यहाँ पर इसके इस वाले जो पार्ट है ना, ये वाला जो पार्ट है बेसिकली, इस पार्ट पर धीरे धीरे क्या हो रहा है, पिबल्स वगैरह गिर रहे हैं। ठीक है, पिबल्स कैसे गिर रहे हैं, अलग अलग तरीके से अब्रेशन हो रहे हैं। अब्रेशन कैसे हो रही है, यहाँ पर कुछ कुछ जो है ना वो पिबल्स विबल्स आ गए हैं, कंकड़ पत्थर सेडिमेंट्स आ गए। अब ये सेडिमेंट जो होते हैं ना वो बेसिकली करने की कोशिश क्या करते हैं, सेडिमेंट ये करते हैं कि अल्टीमेटली इस पूरे ट्यूल को लेकर डेन्यूड करना शुरू कर देते हैं, रॉक को अंडरलाइन करके स्ट्रैच कर देंगे कहीं से, है ना, समझ रहे हो, ग्लेशिएटेड जो फ्लोर है वो स्ट्रेशन स्ट्रैचिंग ये सब शुरू हो जाती है। तो ये सब शुरू हो गया तो अल्टीमेटली जो रेट ऑफ इरोजन है ना वो इस बात पे डिपेंड करता है। मैंने आपका ना कल भी हमने ये बात पढ़ी मूविंग वाटर के लिए, रिवर के लिए भी, कि जब वहाँ पर इरोजन हो रहा है तो वो डिपेंड किस पे करता है कि वहाँ पर ग्लेशियर्स का फ्लो क्या था, है ना, स्लोप्स का वेट ऑफ द ग्लेशियर क्या है, टेम्परेचर आइस का कितना है, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर उस वैली का क्या है। इन सभी फैक्टर्स को देखते हुए ही आपको पता चल जाता है कि यहाँ पे रेट ऑफ इरोजन इस तरह का रहेगा। अब अगर हम चलते हैं characteristics features of glaciated highlands के बारे में, तो very first feature is corrie cirque and C W M. तो डाउन स्लोप मूवमेंट होगी ग्लेशियर्स की। कैसी मूवमेंट होगी? डाउन स्लोप। जो भी उसका स्नो कवर्ड वैली हेड है उसमें डाउन स्लोप मूवमेंट होगी, इंटेंसिव शटरिंग होगी अपलैंड स्लोप्स की, और इसकी वजह से एक डिप्रेशन तैयार हो जाएगा। यानी कि इस प्रोसेस में प्लकिंग का प्रोसेस क्या करता है, बैक वॉल को स्ट्रिपिंग करना, मूवमेंट कराना आइस ब्रेड्स की फ्लोर पर, डिप्रेशन को और पूरा एकदम बना देना, गड्ढा बना देना, हॉर्सशू शेप को सर्क कहते हैं। ठीक है, तो रॉकी रिज है जो आपके कोरी और आइस इवेंचुअली आपका मेल्ट करेगा, पानी को कलेक्ट करना है, और यहीं से शुरू हो जाता है आपका कोरी सर्क या सी डब्ल्यू एम का जैसा स्ट्रक्चर बनना शुरू। तो याद रखना ये एक तरीके का बेसिकली लैंडफॉर्म ग्लेशियर ने तैयार किया है। कैसे किया है दोबारा हम समझ लेते हैं कि यहाँ पर वो बाउल शेप्ड का, कैसा शेप्ड का, बाउल शेप्ड का डिप्रेशन तैयार होगा, और डिप्रेशन तैयार होगा वहीं पे जाके आपके इसी, आप समझ लो माउंटेन्स के आसपास ये जगह बनने वाली है। स्नो और आइस वहाँ पर एक्यूमुलेट होगा, उसकी वजह से हाई सराउंडिंग एरिया जो होगा वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा। ठीक है, तो अल्टीमेटली जब भी सर्क ग्लेशियर्स बनते हैं तो वो कैसे क्रिएट होते हैं, अब जैसे देखो यूएस का जो एक नेशनल पार्क है सर्क लेक पर ही बेस्ड है वो, तो यहाँ पर बेसिकली समझ रहे हो ना मेरी बात को आप, सर ग्लेशियर बेसिकली अगर आप देखो एग्जाम्पल इसका, अगर आप, तो मैंने आपको बताया ना यूएस का एक वहाँ पर आपका नेशनल पार्क है, वहाँ पर भी है। एक आपको मैं बता दूँ इल ग्लेशियर अगर आपने सुना हो कभी, वॉशिंगटन में ही है, इसी के बारे में बात कर रही थी मैं, इल ग्लेशियर, ये भी एक ऐसा ग्लेशियर है जो माउंट एंडरसन के पास लोकेटेड है वॉशिंगटन में। ये भी एक सर्क ग्लेशियर का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, समझ रहे हो। तो यहाँ पर ये ऐसे ही तैयार हुए हैं ग्लेशियर, ग्लेशियर पूरे फ्लो आउट करके एक नया तरीका का उन्होंने वो बनाया हुआ है। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ये, एक्सीलेंट एग्जाम्पल है ये सर्क ग्लेशियर का, ठीक है। तो ये आपको मामला समझ आया सर्क ग्लेशियर का कैसे क्रिएट होता है। देखो यहाँ पे बहुत सुंदर डायग्राम तैयार करा हुआ है कि देखो ऐसे क्रिएट होता है, रग्ड माउंटेन वॉल्स के साथ साथ एक ऐसा पार्ट रॉक्स का होगा जो यहाँ पर बना देता है। अच्छा, अब हम चलते हैं दूसरे टाइप के पीक्स पर भी, जो हम Glaciation से जो इरोजन से बन रहा है। अब क्या हो रहा है, एक होता है आर्टिस्ट पिरामिडल पीक्स बनना, यानी कि जब दो कोरीज मिलकर opposite side of the mountains में एक नाइफ एज की तरह कुछ बनाए तो उसको आर्टिस्ट कहते हैं फ्रेंच वर्ड में। तो कह रहा है ब्रिटिश में अच्छा यहाँ पर एक था ऐसा सिस्टम। अल्टीमेट रिसेशन जब होने लगा, एंगुलर पिरामिडल बनना शुरू हुआ, तो ऐसा सा देखो ऐसा तो तैयार होने लगा। तो यहाँ पर भी ये भी एक बहुत क्लासिक एग्जाम्पल है Glaciation का। देखो ऐसा ऐसा शुरू हुआ है। उसके बाद देखो ग्लेशियर्स की वजह से ही एक बर्गश्रुंड बनने लगा, हेड ऑफ द ग्लेशियर्स पे यहाँ पे शुरू होने लगा कि जो स्नो फील्ड है कोरी डीप वर्टिकल ओपन शुरू होने लगा। तो ये समर में होता था जब आइस कंटिन्यू मूव करती थी ना और कोई नई स्नो रिप्लेस नहीं कर पाती थी, तो वहाँ पर एक क्रैक्स आने शुरू हो गए। तो क्लाइंबर्स के लिए बड़ी दिक्कत होती थी, लेकिन वो नेगोशिएट तो करना पड़ेगा क्योंकि एक मूवमेंट इनकी तैयार हो रही है। तो समझ लो कुछ ऐसा सा शुरू होने लगा। देखो यहाँ पर आप देख रहे हो एक सर्क जो बना लैंड पीक बनी वो ऐसे बनी, आर्टिस्ट पीक ऐसे बनी, पिरामिडल पीक जो पिरामिड वाली शेप में ही हो, एक स्नो एक्यूमुलेट ऐसे ऐसे स्नो एक्यूमुलेट होने लग गई यहाँ पर। तो ये सारे के सारे फीचर्स हैं जिससे से आपको पता चला कि ग्लेशियर्स की वजह से पीक कैसे क्रिएट हो रही है। सारी की सारी क्या थी, पीक्स थी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट में जिसमें हम देखेंगे यू शेप्ड ग्लेशियल ट्रफ कैसे बनता है। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, देखो लैंड फॉर्म ही तो है ये अल्टीमेटली। अब ये वाला जो लैंड फॉर्म है ये कैसे तैयार होता है इस पे देखते हैं हम। देखो इसमें ना बेसिकली ग्लेशियर अपनी जब डाउनवर्ड जर्नी में होता है, तो रिवर अपने जब लोअर कोर्स में होती है, तो ऐसे ही ना आइस भी अपनी क्या होता है डाउनवर्ड जर्नी में जब होता है तो बहुत सारे सेवरल क्वेरीज को फेड करते हुए जाता है, ट्राइब्यूटरीज को भी ज्वाइन करता है, रिवर को भी ज्वाइन करता है, उनके साइड्स में floor of the valley move ऐसे ऐसे करता रहता है, स्ट्रेच करता है, बहुत कुछ इसमें चीज़ें चलती रहती हैं। तो यू शेप जो ग्लेशियल ट्रफ है वो बनता कैसे है, देखो अल्टीमेटली हमें यहाँ चलना है। कह रहा देखो ये एक तरह का ऐसा लैंड फॉर्म है जो Glaciation की वजह से स्पेशली जो माउंटेन पे हो रहा है वहाँ पर बन रहा है। यहाँ ग्लेशियर्स फॉर्म होते हैं, फ्लो डाउन करते हैं जब पीरियड ऑफ कूलिंग होती है, और एक पाथ बना लेते हैं लो वी शेप्ड वैली के पास ही, जहाँ पर ये रिवर को कार्व प्रीवियसली कार्व आउट करके जा रहे होते हैं। तो यहाँ पर ऐसा माना जाता है ग्लेशियल ट्रफ जो है हंड्रेड ऑफ मीटर इतने डीप होते हैं ये कि पूछो मत।
मतलब ग्लेशियल यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त तरीके से u shaped valley पे बनाते हैं। तो हुआ कैसे ये, जब ग्लेशियर्स डाउन हिल्स की तरफ जाएं और फ्रिक्शन और ग्रेविटी क्या करती है, पूरे ग्लेशियर्स को नीचे की तरफ पुल करती है from the top of the elevated area to the bottom. अब जब भी ह्यूज साइज का हैवी वेट का ग्लेशियर, ये बहुत थिक होता है, plus light layer of ice होती है उसकी, तो जब वो मूव करेगा तो वो ऐसे क्रिएट कर लेगा, ग्लेशियल ट्रफ तैयार कर लेगा। तो ऐसा देखने को फिर वहाँ पर बहुत सारे मिलते ही मिलते हैं। अब देखना यह है कि ग्लेशियल ट्रफ जो है वो अल्टीमेटली इसका अगर हम कोई एग्जाम्पल देखें तो देखो आपको ना कई सारी जो वैलीज फॉर्म होती हैं ग्लेशियल ट्रफ की वजह से, वो मैं आपको बताती हूँ अभी। ग्लेशियल ट्रफ का एग्जाम्पल बुक में नहीं दे रखा ना आपको, I will tell you. Glacial lake का जो ये एग्जाम्पल है, यस, यूएसए में गाइज मॉन्टेना है। मॉन्टेना में एक नेशनल पार्क है, वो ग्लेशियल ट्रफ का क्लासिक एग्जाम्पल है, क्योंकि वहाँ पे क्या हुआ था, सेंट मैरी जो रिवर है ना, और वहाँ पर ये है, और u shaped valley नैंट एफ्रॉकन वैली है, वहाँ पर ये बहुत अच्छा बना हुआ है। पोर्टुगल में भी है ऐसा। और एग्जाम्पल अगर हम इंडिया का देखें तो इंडिया का तो बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है कि आप ले वैली देख लो। ले वैली जो है ना वो u shaped valley ही है, क्योंकि वहीं पर आपको ले दिखेगा ये इंडिया का एग्जाम्पल अगर आप तलाश रहे हो तो। तो यानी कि देखो यहाँ पर अगर हम ध्यान से समझें बात को, अगर गहराई से समझें तो हमें समझ आएगा कि ये जो बन रहा है वो कैसे बन रहा है कि जब ग्लेशियर्स अपने डाउनवर्ड जर्नी में होंगे तो ऐसा होगा, एक समय ऐसा आएगा कि वो रिवर्स को भी ज्वाइन करेंगे, वियर एंड टीयर्स करेंगे फ्लोर ऑफ द वैली को, स्ट्रेच करेंगे, ग्राइंड करेंगे बेड रॉक्स को, उसके डेब्रिस को हटाएंगे, सरफेस सॉइल को हटाएंगे, तब जाके ये सिस्टम तैयार होगा और यू शेप ग्लेशिएटेड लेक बन जाएगी। ठीक है, अब हम चलते हैं hanging valley की तरफ। देखो मेन वैली है, hanging वैलीज क्या है, मेन वैलीज हैं। किस चीज़ के लिए? जब भी मेन वैली ना इरोड होना शुरू होती है, क्या होना शुरू होती है, इरोड होना शुरू हो जाती है, तो क्या होता है, बहुत तेज़ी से ये इरोड होनी शुरू होगी ट्राइब्यूटरी वैली से भी ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं। जब आइस मेल्ट होती है ना ट्राइब्यूटरी वैली की, तो वो हैंगिंग सी लगती है, समझ रहे हो। अब देखो और ध्यान से सुनो तो ये एक ऐसी टाइप ऑफ वैली है जो स्मॉल ग्लेशियर्स के इरोड होने की वजह से बनती है। स्मॉल ग्लेशियर्स में देखो इतना बॉटम में जो होते हैं ना, ये higher than the floor of the main valley, तो जब स्मॉल ग्लेशियर्स आपके पावरफुल नहीं रह जाते और erode didn't erode as deep valleys, तो स्मॉल वैलीज क्या करती हैं, हैंग होना शुरू हो जाती हैं, लटकनी टाइप शुरू हो जाती हैं। तो ये लटकन सी इनमें जो आ जाती है वो आपका एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है। क्या इंडिया में भी hanging valley है?
आप बताओ मुझे इंडिया में आपको कहीं आपने देखा हो, एक एग्जाम्पल मैं दे देती हूँ, दूसरा आप मुझे बताओगे कि कहाँ है। आपने कभी अगर आप विजिट किया हो हर की दून, गए हो कभी? गढ़वाल हिमालय उत्तराखंड में जो है ना ये हर की दून, यहाँ पर आपको मिलेगा ये hanging valley. दूसरा एग्जाम्पल आप मुझे देना hanging valley और कहाँ आपने देखी है, सुना है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट आता है rock basins and rock steps. देखो जब ग्लेशियर क्या होना शुरू हुआ, इरोड होना शुरू हुआ, एक्सकेवेट हुई इरेगुलर मैनर में बेड रॉक्स। अब अनइक्वल एक्सकेवेशन की वजह से बहुत सारे रिवर बेसिन्स में लेक लेटर जब ना ये रॉक्स एक्सकेवेट होने से थोड़ा थोड़ा क्या हुआ, फिर बाद में ही ना पानी लेक से भरने लगा, वैली ट्रफ से भरने लगा, भरने लगा तो फिर ये नए नए स्ट्रक्चर्स तैयार होने लग गए। कह रहा देखो ये ग्लेशिएटेड अपलैंड है, जब ट्राइब्यूटरीज मिली मेन वैली में तो एडिशनल वेट आई इसका बढ़ा, तो उसने और ज़्यादा वैली फ्लोर को डीपर कर दिया, तो वहाँ पे रॉक स्टेप्स तैयार होने शुरू हो गए थे। अब हम चलते हैं Moraines की तरफ। ये क्या होते हैं? देखो Moraines बनते हैं पीसेस ऑफ रॉक से। किससे बनते हैं? पीसेस ऑफ रॉक से ये तैयार होते हैं। अब कैसा उसमें होता है, जब ना फ्रॉस्ट एक्शन हो रहा है, ठीक है, अब फ्रॉस्ट एक्शंस की वजह से glaciers brought down the valley. अब धीरे धीरे जब ये ग्लेशियर्स आपके कन्वर्ज होने शुरू हो जाते हैं, उसमें ये तैयार होता है। Moraines बेसिकली landforms हैं जो ग्लेशियल टिल से बने हैं, जो क्या है, डेब्रिस हैं। इसमें क्या होता है, ग्लेशियर ट्रांसपोर्ट और डिपॉजिट हो जाते हैं। तो Moraines कहाँ मिलते हैं आपको, can be found on the surface of glaciers only. तो यानी मोरेन में आप एक बात ध्यान से समझ लो, आज मुद्दे की बात यह है, मोरेन क्या होता है, मटेरियल जो बचा खुचा रह जाता है मूविंग ग्लेशियर में, उसको मोरेन कहते हैं। इस मटेरियल को, अब मटेरियल का होता क्या है, इस मटेरियल में ना देखो सॉइल रॉक होते हैं, तो जब रिवर ये सारे डेब्रिस कैरी करके ले जाती है तो सिल्ट बनता है, सिल्ट वगैरह लेके जब जा रही है तो इवेंचुअली ना ये डेल्टा वगैरह बना लेता है। ऐसे ही जब ग्लेशियर ट्रांसपोर्ट कर रहा है डर्ट बोल्डर्स को, तो वो Moraines कहलाते हैं, वो Moraines बना देता है। कह रहा अगर लॉन्ग आइलैंड आपने सुना हो तो वो टर्मिनल मोरेन का ही सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। अब सवाल ये उठता है कि क्या इंडिया में भी मोरेन देखने को मिलेगा आपको? ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि इंडिया में Moraines हैं या नहीं। तो इसका जवाब आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में कि इंडिया में Moraines कहाँ कहाँ पर देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं यहाँ पर landforms of glaciated lowlands के बारे में बात करते हैं। कह रहा देखो लैंडफॉर्म जो ग्लेशिएटेड लोलैंड्स का है ये बेसिकली डिपोजिशनल इन नेचर है।
वैली ग्लेशियर्स है, कॉन्टिनेंटल आइस शीट्स है, तो former leaves behind the eroded material only restricted area. तो आइस शीट लैंडस्केप्स का far more wide spread because they advance through large areas. तो अल्टीमेटली यहाँ पर जितने भी ग्लेशिएटेड लो लैंड है, डिपोजिशनल फीचर्स हैं, but where rock masses project above, तो यहाँ कह रहा है कि अल्टीमेटली ग्लेशिएटेड लो लैंड जब डिपोजिशनल फीचर्स इनके आते हैं तो वो क्या करते हैं, उससे क्या-क्या बनाते हैं। तो अगर आपने सुना हो रोशे माउंटेन, मोटोन बोलते हैं इसको, मोटोन, yes if I am not pronouncing wrong, तो ठीक है। अब ये क्या होता है इसके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। देखो जब ना रेजिस्टेंट रेसिडुअल बनते हैं ना, और जब आई सरफेस पर आपका आइस का मूवमेंट हो रहा है, यानी कि अपस्ट्रीम साइड पर अब्रेशन हो रहा हो और डाउन साइड पर प्लकिंग हो रही हो, यानी बात समझो, ध्यान समझना, मैंने क्या कहा, ये कब क्रिएट होते हैं। देखो जब अपस्ट्रीम वाली साइड पे क्या हो रहा हो, अब्रेशन हो रहा हो, मैंने अभी आपको अब्रेशन समझाया था, और डाउन साइड पे जब क्या हो रहा हो, प्लकिंग हो रही हो, ऐसी कंडीशन में क्या क्रिएट होता है, क्या क्रिएट होता है, आपके रॉश माउंटेन क्रिएट होते हैं। यहाँ पर ये कैसे क्रिएट हो रहे हैं, ये कह रहे हैं कि यहाँ पर ये असिमेट्रिक, असिमेट्रिक बेडरॉक की वजह से भी क्रिएट ये होते हैं। ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। अब यहाँ पर ये कह रहा है आपको, नेक्स्ट पेज पे लेके चलती हूँ, I think this is the last page, so stay tuned. ये देखो यहाँ पर Roche mountains describe because it resembles sheep skin wig की तरह ये लगते हैं, इसलिए इनका नाम भी ऐसा रखा गया। अब आता है crag and tail के बारे में। क्रैग क्या है, टेल क्या है? तो क्रैग एक तरह का हार्ड रॉक मास होता है with a precipitous slope on the upside वाला साइड, जो सॉफ्ट लीवर्ड स्लोप को प्रोटेक्ट करता हो, कंप्लीटली वॉर्न आउट होने से रोकता हो। तो क्लासिक एग्जाम्पल क्या है, कैसल रॉक ऑफ एडिनबर्ग। ठीक है, रिमेनिंग आपके डिपोजिशनल नेचर्स के रहते हैं। अब आता है बोल्डर क्ले और ग्लेशियल टिल क्या होता है। अनसॉर्टेड ग्लेशियल डिपॉजिट्स हैं जो कि इरोडेड मटेरियल्स में कंप्राइज कर रहे हैं, और यहाँ पर ये क्या करते हैं, it is spread out in sheet not mounds, और ये ना अनड्यूलेटिंग ड्रिफ्ट प्लेन्स को तैयार कर रहे हैं। तो बोल्डर क्ले प्लेन्स क्या है, जैसे ईस्ट एंजेलिया है, north mid west of USA है, ये सारे के सारे रिच एरेबल लैंड है जो बेसिकली इरोडेड मटेरियल से तैयार हो रहे हैं। ऐसे ही एक और है आपका लैंडस्केप जो बनता है एराटिक, यानी कि बहुत सारे जो बड़े-बड़े बोल्डर्स बेरिंग साइज के आते हैं, उसकी वजह से क्या होता है, तो ध्यान रखना बोल्डर्स का मतलब समझ रहे हो, पत्थर होता है इसका मतलब, अगर नहीं आपको हिंदी में आ रहा हो तो पत्थर जब ना बहुत बड़े बड़े साइज के हैं मान लो, अब आइस भी जा रही है ना, तो एडवांस जो ग्लेशियर्स होते हैं, आइस शीट जो होती हैं, जब वो मेल्ट होना शुरू करेंगे तो भाई डिपोजिशन भी शुरू होगा। तो इरेटिक कब बना, जब मटेरियल इंटायरली डिफरेंट हो the region in which they are found. ऐसे erratics को ट्रेस किया जाता है कि यानी कि यहाँ से भी हमें पता चला कि आइस का मूवमेंट हो रहा है, क्योंकि इतने बड़े बड़े पत्थर पता नहीं कहाँ कहाँ से ला रही है। तो एग्जाम्पल ऐसे ब्लॉक्स का है जैसे आपका सिलुरियन ग्रिट है जो कि पर्श ऑफ कार्बोनिफेरस लाइमस्टोन पर देखने को मिलता है। और इसके बाद आपका आता है नेक्स्ट नाम ड्रमलिन्स का। ड्रमलिन्स क्या है? स्वाम्स ऑफ ओवल है, एलोंगेटेड वेल बैक है, हमॉक्स है जो कि अल्टीमेटली होली और बोल्डर क्ले से बना है। They are low hills, इसमें कि आपका 400 फीट यार्ड से बना हुआ है और अरेंज इस तरह से हुआ हुआ है ना, आपको ये Great Lakes of North America के ग्लेशिएटेड प्लेन पे मिलेगा ये देखने को। एक तो ये होते हैं सारे के सारे landforms हैं जो आइस की मूवमेंट से बने। कह रहा है एस्कर भी ऐसे बना, एस्कर कैसे बना? लॉन्ग नैरो साइनुअस रिजेस हैं ये, सैंड और ग्रेवल से मिली हुई होती हैं और जब सब ग्लेशियल मेल्ट आपका वाटर स्ट्रीम में जाता है तो आप यहाँ पर देखने को मिलता है। कह रहा मेन यूएसए में ही देखने को मिलेगा। एस्कर जो होता है कॉन्टिन्यूस रिज है बेसिकली, अगर आप eskers की बात करते हो तो। देखो एस्कर बेसिकली एक आपका ऐसा सा लैंडफॉर्म है जो कि ना सैंड ग्रेवल के डिपोजिशन से बना है, ठीक है, ये ध्यान रखना आप। Moraine तो चलो होता ही है रिज एक हिल लूज मटेरियल्स का, और ऐसे ही आपका eskers होते हैं जो आपके नैरो होते हैं और इनकी वाइंडिंग रिज जो होती है वो ग्रेवली मटेरियल से बनी होती है। ऐसे ही टर्मिनल Moraines हैं जो आपके किससे बने हुए हैं, ये बने होते हैं कोर्स डेब्रिस से। तो देखो ग्लेशियर को भी जब मूव कर रहा है ना तो उसका टाइम पीरियड होता है। सबसे पहले जब बहुत तेज़ी से भाग रहा है तो वो नए तरह के, जैसे हमने कल पढ़ा, देखो ऐसे ही होते हैं, चाहे वो मूविंग वाटर हो, ग्लेशियर्स हो, इनकी मूवमेंट जैसे जैसे कम होगी, वेलोसिटी कम होगी, उस हिसाब से ही वो तैयार करते हैं। outwash plains भी तैयार करते हैं ये। फ्लूवियल ग्लेशियल डिपॉजिट जब बिल्कुल टर्मिनल Moraine सब कुछ खत्म हो गया मटेरियल अभी, और मेल्ट वाटर जो बचा है खाली रीडिपॉजिट हो रहा है, वो जाके वेराइटी ऑफ फॉर्म्स में लो हिल्स हार्टलैंड वगैरह में, तब आपके जैसे कह रहे हैं यूरोपियन प्लेन्स में है लूनेबर्ग हेल्थ ऑफ नॉर्वे, वहाँ पर ऐसा आपको मिलेगा। कैटल लेक्स जो होती हैं वो सारी ऐसी outwash plains जो होती हैं वो कहलाती हैं।
अब देखो ग्लेशिएटेड landforms तो बन रहे हैं, नो डाउट बन रहे हैं, लेकिन इस पे ह्यूमन एस्पेक्ट क्या आ जाता है? तो though the ice ages were at their height, है ना, ओवर थर्टी थाउजेंड ईयर्स अगो, तो Glaciation का इफेक्ट जो होता है लैंडफॉर्म और ह्यूमन एक्टिविटीज़ पे पक्का पड़ेगा, क्योंकि टेम्परेट जो रीजन था यूरोप का, नॉर्थ अमेरिका का, वहाँ पर आइस शीट के अंडर ही वो कवर था। लेकिन जैसे जैसे साउथ की तरफ आते हैं, high mountains all over the world देखते हैं, तो ग्लेशियर्स का पूरा शेप चेंज हो रहा है। कहीं जगह पर फेवरेबल है ह्यूमन एक्टिविटीज़ के लिए, कहीं जगह पर अनफेवरेबल है। क्या ना, हिली रीजन्स में जो माउंटेन स्लोप्स होती हैं, स्कैंडिनेवियंस का, आइस शीट का, ग्लेशियर्स का, ये रिमूव करता है most of the top soil, leaving them quite bare of vegetation. तो soil that do exist are so thin, they are incapable of supporting effective agriculture. तो ग्लेशियल ड्रिफ्ट जो वैली का है, बेंच एल्प्स का है, ये ग्लेशियर से अफेक्ट नहीं होते हैं। कहना जो कैटल है वो कैसे करती है, कैटल के लिए, गाय भैंसों के लिए ग्रास जो होती है वो विंटर में, वैली बॉटम की तरफ वो ऐसे एनिमल माइग्रेशन, ऐसे transhumance कराते हैं, तो वो वहीं पे कर सकते हैं। फिर लुइस जो प्लेन्स हैं यूएसए का, यूरोप का, सेंट्रल एशिया, सेंट्रल यूएसए का, तो वहाँ पर भी ह्यूमस का प्रपोर्शन अच्छा है, फार्मिंग अच्छी हो जाती है। कह रहा ना कि इंसान कैसे ग्लेशियर्स के साथ रहेगा, तो देखो है ना, मतलब कुछ कुछ ऐसा निकाला हुआ है। अच्छा, अब मोरेक अगर हम डिपॉजिट्स पे देखें, डैम ग्लेशियर्स में अगर आप देखें तो लार्ज लेक्स जो फॉर्म्ड होती हैं बाय फॉर्मर Glaciation, तो great lakes of North America बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। कट डीप ओवरफ्लोज हैं और मोक caps and it links the interior of the this, और टर्मिनल रिसेशनल Moraines, ये सारे के सारे इससे तैयार हुए हैं। प्योरेस्ट सैंड देखो बहुत कुछ मिलता है। क्या ना देखो इंडस्ट्री के लेवल पर देखते हो तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ के लिए आपको ना अच्छी सैंड, प्योरेस्ट सैंड मिलेगी, इतना फ़ायदा होता है। क्योंकि कह रहा क्या सैंड कैसे मिलेगी, कह रहा देखो जब ग्लेशिएटेड माउंटेन्स पे लेक बेसिन पे जाओगे ना वहाँ पे मिलेगा। कह रहा स्कैंडिनेवियन, स्विट्जरलैंड, कनाडा वगैरह में कोल्ड तो होता नहीं है, stream water flow down hanging valley ये सब आपको देखने को मिलेगा, तो वहाँ से आप हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर भी यूज़ कर सकते हो। तो इंसान ऐसा नहीं, देखो ऐसा चीज़ें देखो क्रिएट, ऐसा रिसोर्सेज क्रिएटेड है यूनिवर्स के थ्रू ना कि एवरीवेयर सेटलमेंट के लिए, ह्यूमन सेटलमेंट्स के लिए चीज़ें बनी हुई हैं। फिर आप देखो सीनरीज कितनी अच्छी अच्छी मिलती हैं, ग्लेशिएटेड माउंटेन्स मिलते हैं आपको फ्रांस में, इटली में, स्विस एल्प्स में, आप स्काइंग कर सकते हो, माउंटेन क्लाइंबिंग कर सकते हो, साइट सीइंग, ये सारा का सारा आपको पता है ये ह्यूमन एक्टिविटीज़ का पार्ट बनेगा और ह्यूमन एस्पेक्ट्स के लिए ग्लेशिएटेड landforms ये सारी चीज़ें आपको देते हैं। तो guys this is all about our landforms and we have also seen how it is affecting human beings और how it is giving the benefits to the human beings. So guys, thank you so much for listening. Do like, share and subscribe to PM Paathshaala. Have a nice day to all.